तो भाई देखो CM Punk को ले करके इतनी अपडेट आ रहे हैं कि मैं हर रोजी शायस से वीडियो बना रहा हूँ अब तो भाई मुझे भी नहीं पता मैंने कितनी वीडियो CM Punk के उपर बना दिया है लेकिन अब फिर से देख मैडिसन ने CM Punk को ले करके एक चीज कही है जिसके बार में हम आज की वीडियो में बात तो करेंगे लेकिन मैं देख मैडिसर यार एक ऐसा बंदा है जो मिनट में इधर पलट जाता है और मिनट में ही उधर पलट जाता है और सेम चीज अब इसने फिर से करी है तो डेव मैडिसन ने होता क्या है वो अपने इंटर्वी में बोलते हैं कि ये एक सीक्रेट भी हो सकता है कि CM Punk WWE के साथ आए और हायर अप सी कुछ लोग होंगे जिनको पता होगा क्योंकि जितना मेरी gut feeling कहते है और जितना मेरे को पता था कि report no ही थी और no का मतलब ये नहीं होता कि CM Punk के साथ WWE दुबारे contract sign नहीं कर सकती एक बार उनको मना करने के बाद WWE दुबारे में उनसे contract sign कर सकती है और ये एक wrestling show है और wrestling में कुछ भी चीज़े हो सकती है और WWE इन सारी चीज़ों को secret रखने में माहिर है तो मुझे भी नहीं पता चीज़े क्या है वेल जब तक मुझे जितना पता था वो उतना है कि strongly no था लेकिन आप आगे क्या हो सकता है मुझे कुछ भी नहीं पता तो भाई देखो Dame Madison को social media पर काफी जादे troll किया जा रहा था उनके CM Punk के बात को report को ले करके लेकिन अब उन्होंने अपनी ही बात से पलट गया और उन्होंने का है कि मुझे भी नहीं पता सिर्फ उनको ही सही में report क्या है वो ही पता है कि CM Punk में आ रहे है यह नहीं आ रहे है वह यह चीज की बात तो उनकी सही है कि हायर अप सी है वह जिनको पता होगा लाइक जैसे ट्रिपल एच हो गए निक खान हो गए और इन जैसे सुपर स्टार को ही पता रहता है कि डवल वल में कौन आ रहा है कौन जा रहा है लेकिन डेम मेडिसर ने जिस तरह से अपनी बात को पल्ट यह तो भाई एकदम ऐसा हो गया तोबह तोबह सारा मून खराब कर दे वाली बात यह चीज में आपको पहली बता दू कि इन सारी रिपोर्ट साथ छोड़ दबे भी करो जाओ क्यूंकि सीम पंग भाई डवल वल में आने ही आने है वागि आप लोग के क्या ठोट है इस चीज को ले करके आप लोग मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में बताओ